दोस्तों नमस्कार, मैं DEEPAK ABHIYANTA। रेलवे की तरफ से एएलपी की लगभग 6000 वैकेंसी आ चुकी है और टेक्नीशियन की लगभग 9000 वैकेंसी इसी महीना आने वाला है। तो इसी को देखते हुए छात्रों ने लगातार पूछ रहे हैं कि आखिर RRB JE का वैकेंसी कब आएगा और कितने पोस्टों पर आएगा, क्या हर साल वैकेंसी आएगा। तो इसी पर चर्चा करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमारे Telegram Group में ज्वाइन नहीं हुए तो वहाँ भी ज्वाइन हो जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, अथवा टेलीग्राम में ABHIYANTA CLASSES search करके ज्वाइन हो सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर हर पल का अपडेट मिलते रहता है। चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो दोस्त, जैसा कि आप सभी को पता है कि रेलवे की तरफ से एएलपी की छप्पन सौ छियानवे वैकेंसी निकाली गई है, जिसका कि फॉर्म फिलअप हो रहा है अभी वर्तमान में। और ये कल का नोटिस है जो हम आपको दिखाए थे, यहाँ पर रेलवे की तरफ से जारी किया गया कल के डेट में कि जो एएलपी का वैकेंसी है वो लगभग 9000 के आसपास इसी महीना फरवरी में आ रहा है। और एक बड़ी बात है कि एएलपी का जो है और टेक्नीशियन का वैकेंसी के बारे में नीचे नोट में लिख दिया गया है कि 2025 में मतलब कब आएगा, ठीक है। तो जनवरी फरवरी में बताया गया एएलपी का और अप्रैल में यहाँ पर बताया गया टेक्नीशियन का। यानी अब रेलवे में सभी पोस्टों पर हर साल यानी प्रत्येक साल जो है वैकेंसी यहाँ पर आएगा। तो आप मान के चलिए कि एएलपी और टेक्नीशियन का वैकेंसी आ चुका है, तो आखिर RRB JE का वैकेंसी कब तक आएगा? तो देखिए, आपको बताते चले कि RRB JE का भी वैकेंसी जल्द आने वाली है। तो आखिर कितने पोस्टों पर आएगा? तो देखिए, आपको सबसे पहले बता देते हैं कि पटना रेलवे बोर्ड जो है, महेंद्रू घाट पटना रेलवे बोर्ड में बुलाया गया पटना के सभी टीचर को और बात संवाद किया गया, बताया गया कि एएलपी का तो वैकेंसी आ चुका है, वह हर साल आएगा, टेक्नीशियन का भी वैकेंसी आएगा, उसका भी हर साल आएगा हर एक पोस्ट पर। तो RRB JE और सेक्शन इंजीनियर का वैकेंसी के बारे में पूछा गया तो उन्होंने बताया कि इसका भी वैकेंसी जल्द आएगा और इसका भी वैकेंसी हर साल आएगा। यानी कुल मिला के बात करें तो RRB JE का जो वैकेंसी है जल्द ही आने की संभावना हो सकती है। एक से दो महीना में आपको देखने को मिल जाएगा RRB JE का वैकेंसी। अब जो है RRB JE के साथ साथ रेलवे का हर पोस्ट पर वैकेंसी हर साल आएगा, चाहे कितना ही क्यों ना आए। तो अब बात निकल कर यह आता है कि जब RRB JE का एक से दो महीना में वैकेंसी आ सकता है तो आखिर कितने पोस्टों पर आ सकता है। तो देखिए, RRB JE ALP का वैकेंसी तो आप देख लिए कि लगभग छः हज़ार है, टेक्नीशियन का वैकेंसी आप देख लिए कि लगभग नौ हज़ार है। तो देखिए, RRB JE का जो वैकेंसी होगा लगभग चार हज़ार से पाँच हज़ार के बीच आएगा। आपका RRB JE का वैकेंसी चार हज़ार से पाँच हज़ार के बीच में आएगा, जिसमें इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल तीनों ब्रांच का रह सकता है, ठीक है। और एक बड़ी बात है कि ये वैकेंसी अब हर साल आएगा और कुल मिलाकर कहें तो रेलवे के सभी पोस्टों पर वैकेंसी हर साल आएगा। तो आप लोग इंतज़ार कीजिए, इसी चैनल पर आपको बताएंगे जैसे ही वैकेंसी आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।